स्ट्रेस मैनेजमेंट एक इतना कॉमन टॉपिक हो गया है आज कल कि अधर लॉट ऑफ बुक्स बहुत सारे किताबे लिखी गई है इस टॉपिक के उपर कि किस तरीके से आपको स्ट्रेस को हैंडल करना चीए तो लाइफस्टाइल में चेंजेस लाने चीए खान पीन में चें मेरे अनुसाब क्या है जब कोई चीजें जब कोई इनसान जब कोई सिचुएशन इवेंट सरांडिंग मेरे हिसाब से नहीं हो रहा है या मेरे हिसाब से नहीं चल रहा है तो मुझे स्ट्रेस फील होगा कुछ लेवल तक स्ट्रेस अच्छा है बॉड़ी के लिए कुछ ले तक अच्छा है लेकिन एक level के beyond अगर जाता है तो वो impact करने लगता है हमारे सारे areas of life के जितने भी dimensions हैं सब पे उसका impact आजाता है तो मुझे चार चीजें समझ में आई यह जो मैं आपको आज बताने वाला हम वो इस deck of cards में से एक card है और वो card का नाम है stress how to handle stress basically understanding चार जो इसके पहलू है तो पहला जो usually एक common सा जो response होता है जब हमें कोई stressful situation में आते हैं तो हम वहां से भागने की कोशिश करते हैं तो कहीं कहीं वो सही भी है if you are in a situation ऐसी कोई situation में आप अगर कहीं fuss गए हो और आपको लगता है कि यहां से भागने में ही मेरी बलाई है तो it is good, you should run away from that situation तो जैसे मैंने बताया को stress अच्छे भी होते हैं in life but अगर एक situation ऐसी है कि एक normal इंसान वहां से भागेगा नहीं और आप वहां से भाग रहे हो तो उसको हम कहेंगे reaction towards your stress आप उसको react कर रहे हो, वो वाले stressful situation तो मैं मेरा ही case गता हूँ जब मैं अगर कोई situation में से भागता हूँ या मैं भागने की कोशिश करता हूँ तो मेरे दिमाग के अंदर एक thought आता है कि let's move on यहाँ से चलते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं जब मैं यह चीज बोलता हूँ जब मैं कोई stressful situation में होता हूँ और मैं वहाँ से निकलने की कोशिश करता हूँ एक आम आदमी नहीं निकलना चाहता है situation में if I am running out of that situation तो मेरे दिमाग में यह thought आता है ठीक है, तो वह एक reaction हो गया तो उसका एक arrow अगर आप एक paper आप लेके बैठे हैं तो आप एक काम कर सकते हैं एक upward arrow मतलब एक arrow बनाईए उपर की तरफ जाता हूँ और उसके उपर लिखिए run ठीक है ना? और आपके दिमाग में जब भी आप कोई situation में से भाग रहे होते हैं तो आप क्या सोचते हो इसके बारे में थोड़ सा चिंतर मनन करना और लिखना कि आप क्या करते हो सामें पर यह आपका दिमाग क्या बोलता है जब आप उस situation से भागने की कोशिश करते हैं तो एक तो हो गया running था दूसरा आते हैं confronting ठीक है? तो यह arrow आप बनाई है सामने की तरफ towards going towards your right inside ठीक है? Confront जब आपको एक ऐसी stressful situation में आते हैं आपको लगता है कि मुझे यहां पे जगड़ना चाहिए मुझे यहां पे fight करना चाहिए rot रहे हैं, यह confrontation हो गया, तीसरा जो पहलू है, वो है, आप एक arrow बना सकते हैं, downward arrow बना सकते हैं, और वहाँ पर लिख सकते हैं, hide, मतलब छुप जाना, तो एक ऐसी situation में जहां पर आप बोल नहीं पा रहे हैं, आप बोलना चाहते हैं, लेकि नहीं बोल पा रहे हैं, because आपको लग significant from inside, तो उसको हम कहते हैं, hiding, you are actually hiding, तो hiding, if मैं इसी कोई situation में जहां मैं बोल नहीं पा रहा हूं, मैं बोल नहीं पा रहा हूं, तो मैं अपने आपको, I will freeze myself basically, मैं बोल नहीं पा रहा हूं, तो मैं अपने आपको, I will freeze myself, I will freeze my emotions, और मेरे दिमाग में यह आएगा कि, I mean, what can I do in this situation में, क्या कर सकता हूं, मेरे दिमाग के अंदर यह आएगा, I feel helpless, मैं यह बोलू का मेरे दिमाग में, जबकि मैं कुछ कर सकता हूं, या कोई दूसरा इंसान होगा, वो शायद कुछ कर पाएगा, लेकिन मैं बोल रहा हूं कि I am feeling helpless, तो यह हो गया hiding, confrontation का भी keyword मैं आपको बता देता हूं, जो arrow सामने की तरफ जा रहा था कि, you know, how dare you, मेरे दिमाग के अंदर यह आएगा कि, you know, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, यह करने की, जब मेरे दिमाग में यह आता है, तो again I am reacting in that stressful situation, in a way to fight it out, ठीक है ना, तो पहले वाले case में, जिसमें arrow उपर जा रहा है, उसमे में भाग रहा हूं, ठीक है, दूसरे वाले arrow के अंदर में जगड रहा हूं, जो सीधा सामने की तरफ जा रहा है, right hand side, तीसरे वाले arrow के अंदर में छुप रहा हूं, तो यह तीनों ही reactions है, अब आता है fourth arrow या चौथा पहलू, और उसको हम बोलते हैं, being mindful, ठीक है, being mindful यह हो ग एक step पीछे हटके वो situation को disconnect हो के देखते हो कि उस situation के अंदर हो क्या रहा है, actually, यह थोड़ा difficult है करना, लेकिन अगर आपने यह practice में डालना चालो करते हैं, तो chances हैं कि आप reaction वाल मोड में से निकल के response वाले मोड में आ जाएंगे, तो यह arrow आप इसमें अगर आप paper और पहले के बैठे हैं, तो यह arrow को पीछे की तरफ बनाएं, ठीक ना, तो पीछे की तरफ बनाओगे, तो दिमाग के अंदर क्या register हो जाएगा, कि you're taking a step back from that situation, and then you're witnessing what is happening, उस stressful situation को आप witness कर रहे हो, जब आप witness करते हो situation को, तो आपके दिमाग में, अगर, मेरे case के अंदर, when I say that I have a choice, म मेरे दिमाग के अंदर यह आता है, तो मेरा दिमाग automatically दो आप्शन ढूणने पे लग जाएगा, क्योंकि choice है ना, तो मुझे दो आप्शन तो ढूणने ही पड़ेंगे, मेरे दिमाग को दो आप्शन ढूण के देने पड़ेंगे, तो जब दो आप्शन मिलते हैं, कभी- आपके माइड को एक छोट असा पॉस दे दिया, एक intellectual पॉस दे दिया, उसको हम कहते है, response, because आप react नहीं कर रहे हैं, आप response कर रहे हैं, तो एक intellectual पॉस ले लिया, और आपने उस situation को देखा, और आपके दिमाग के अंदर आपने बुला, I've got a choice, तो दिमाग दो चीज़े टू ग्रेसफुली बहार निकल पाएं, बहुत ही ग्रेसफुली बहार निकल पाएं, तो ये चार चीज़े हैं, तीन reaction है, एक response है, काम हमको response के उपर करना है, reaction तो हम यूजरी करते ही रहते हैं, मैं अगर आपको आज ये वीडियो में बता रहा हूं, तो chances है कि ये reaction मेरे बहुत ही होते ही रहते हैं, बट जब जब मैं इस कार को देखता हूं, मुझे याद आता है कि नहीं नहीं, शायद इस reaction को मैं को चेंज करना था response की तरफ, तो आप ये टेक्नीक को एपलाई कर सकते हैं, छोटा से एक्जांपल भी दे देता हूं, अगर आपको एक्जांप कार आती है एंड एक्जिजन्ट हो जाता है, ठीक है, तो पहला रियक्शन क्या, कि मैं वो कार का दरवाजा खोल के गाड़ी चाबी अंदर ही है, और मैं दरवाजा खोल के मैं भाग जाता हूं, वो रॉनिंग वाल अपार्ट, ठीक है, तो आइं एक्शुली रॉनिग अव करता हूं सामने वाले से, कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने मेरी नही नही गाड़ी को आके टकर लगा दी, तुम्हारी ये हिम्मत कैसे हुई, तुम्हारी ये जुरत कैसे हुई, एक्सेटर, एक्सेटर, और सारे शब्द बोलना चालू कर देता है, ये कन्फरंट होती है तो मैं उस गाड़ी के अंदर ही छुप जाता हूं because I feel that I am really helpless मैं इस समय पे करूँ किया मैं छुप जाता हूं ठीक है मुझे लगता है कि सामने वाला बहुत ज़्यादा powerful है और मैं कुछ भी नहीं कर पाँगा I feel very insignificant I don't have the right resources so I will just hide myself until some help comes तो वो भी reaction है चोथा जो पहलू है जिसमें हम एक step back लेकर situation को देखते हैं तो वो क्या हुआ कि अगर ऐसी कोई situation आती है तो सबसे पहले just give yourself a moment to think about कि basically हुआ क्या है यहां पे एक accident हुआ है ठीक है accident हुआ है जैसे ही आपके दिमाग में यह आता है कि I got a choice है मेरे पास कोई ना कोई एक choice है इस situation में तो उस समय आपका दिमाग यह सोचने पर मजबूर हो जाता है कि इस situation का सबसे बहतरी solution क्या हो सकता है तो सबसे पहले आप दरवाजा खोल के देखेंगे कि कहीं किसी को छोड तो नहीं आई कहीं खूण तो नहीं बह रहा है कहीं किसी को वामट तो नहीं वरी किसी को कुछ लगा तो नहीं मैसे तो नहीं लगा अगर कुछ लगा है तो उसके उपर सबसे पहले आप action ले सकते हैं ambulance को बुला सकते हैं कोई you know you seek help to get that sorted. अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ है, तो then again you will think that I have got a choice in this case. It can be easily resolved. मैं जाके उनका जो number है, एक्षेंग एक्षेंग देटेल्स, बेसिकली काके देटेल्स, इंचार्ण कापने के देटेल्स हैं, कोशिश करना अब ये चार चीज़ों को अगर आप रिलेट कर सकें, अगर चार से जादा भी अगर आपको कुछ मिलता है, तो प्लीज मेक शूर राइट इन देटेल्स, बिकाज हमेशा रॉपन दू ये और फीलबैक, बट मुर्दा मुझे ये चार समझ में आया है, और होफुली कोशिश ये ही करना कि वो तीन सिचुएशन में जहां तक हो कम से कम रहो, और चो चौती सिचुएशन है, स्टेपिंग बाक एंड बिइंग माइंडफुल, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा रहने की कोशिश रहना है, पस इसी के साथ मैं ये वीडियो खतम करना चाहता हूँ, और आपको इसमें से कुछ ना कुछ प्रात्रवा होता, थैंकी.